हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with trick में। तो चलिए दोस्तों, आज हम देखेंगे Reasoning में Blood relation के कुछ नए क्वेश्चंस। जैसे कि आपको Blood relation अगर कुछ भी नहीं आता है, कुछ भी नहीं आता है तो आप ज़रूर सीख जाएंगे, कुछ ना कुछ ज़रूर सीख जाएंगे। तो चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। Blood relation में सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखिए जो भी मेल पर्सन होगा, जो भी मेल पर्सन होगा उसको हम प्लस से, प्लस से लिखेंगे। जो भी फीमेल होगा, फीमेल पर्सन को माइनस से करेंगे। और मैरिड कपल, जैसे कपल होगा कोई, तो उसको हम बराबर से लिखेंगे, ठीक है। ये आप लोग मतलब पूरा ध्यान रखिएगा, ठीक है। मेल को क्या करेंगे, प्लस से, फीमेल को माइनस से और कपल को बराबर से इंडिकेट करेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले इस क्वेश्चन को देखते हैं बिना देर किए हुए। सबसे पहले इस क्वेश्चन में क्या बोलता है, क्वेश्चन में बोल रहा है ए बी की बेटी है। क्या बोल रहा है, ए बी की बेटी है। ए जो है बी की बेटी है। बी हमें पता नहीं है बाप है या उसकी जो है मदर है। ए जो है ए बी की बेटी है, तो ए जो है बेटी है। तो मैं क्या बोला था, फीमेल के लिए माइनस के लिए इंडिकेट करेंगे। अब चलिए आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं। बी सी की माँ है, बी जो है सी की माँ है। तो अगर बी लिखा है, बी सी की माँ है, तो ए का ये भाई होगा या बहन होगी, तो यहाँ लिख देते हैं हम जो सी है, बी जो है सी की माँ है। अब बता दिया कि बी जो है एक माँ है, तो इसके लिए भी हम, इसके लिए भी हम, हम माइनस का इंडिकेटर। सी अभी भी पता नहीं है, तो अब चलते हैं। डी जो है, डी सी का भाई है, डी जो है सी का भाई है, तो सी का भाई जो है डी है। डी क्या है, सी का भाई है। तो चलिए ये मैंने लिख दिया कि जो है डी जो है सी का भाई है, डी जो है सी का भाई हमने कर दिया। लास्ट में अब क्या बोलता है, डी ए से कैसे संबंधित है, ए से, जिससे ये बात एकदम ध्यान रखिएगा, इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है। डी ए से कैसे संबंधित है, मतलब ए क्या बोलेगा डी को, ए क्या बोलेगा डी को, ए क्या बोलेगा डी को, तो ए क्या बोलेगा इसके लाइन में, तो ए क्या बोलेगा डी को भाई बुलाएगी, ए क्या बोलेगा डी को भाई बुलाएगी, ब्रदर। तो चलिए ब्रदर हमारा सही है। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दें, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, क्योंकि आने वाली नई वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगर समझ में ना आया हो तो आप इसे दोबारा वीडियो को पॉज करके देख लें। तो चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है पी क्यू का भाई है, आर क्यू की माता है, एस आर का पिता है, टी एस की माँ है, पी टी से कैसे संबंधित है। तो चलिए हम देख लेते हैं क्या बोला है। पी क्यू का भाई है, पी जो है यहाँ से हम लिखते हैं पी जो है क्यू का भाई है, पी जो है भाई है किसका, क्यू का। चलिए आगे पढ़ें, आगे पढ़ते हैं। आर क्यू की माता है, आर जो है क्यू की माता है, आर क्यू की माता जो है आर है, आर जो है माता है क्यू की। आगे पढ़ते हैं, एस आर का पिता है, एस जो है आर का पिता है, एस जो है पिता है आर का। आगे है टी एस की माँ है, अब बोल रहा है टी, टी जो है माँ है एस की। देख रहे हैं ना आप, इसे घबराइएगा मत, लेकिन आप अगर वीडियो को अच्छा से ध्यान लगा के देखेंगे आपको जरूर समझ में आएगा। अब देखिए अब क्या पूछ रहा है, पी टी से कैसे संबंधित है। पी टी से, टी से जिससे से कहेगा उससे हम करेंगे। टी से पी कैसे संबंधित है, टी क्या बुलाएगा पी को, टी क्या बुलाएगा पी को। तो देखिए ये इसका बेटा, इसका बेटी, फिर इसका ये, तो सब आप देख लीजिएगा। इसका ये बेटा है, बेटा का बेटा, फिर बेटा का बेटा, मतलब ये क्या लगेगा, टी का ये लगेगा पर पौत्र लगेगा, पोता का लड़का। ये इसका बेटा, बेटा का बेटा, बेटा का बेटा, क्या लगेगा, पर पौत्र। तो चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं ऐसे ही। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या है। देखिए क्वेश्चन क्या है, पहले ही क्वेश्चन लिख दिया, पी का अंकल कौन है, के जे का भाई है, एम के की बहन है, पी एन का भाई है, एन जे की बेटी है। तो चलिए क्या लिखा है, सबसे पहले के जे का भाई है, के जो है, के जो है जे का भाई है, के भाई है जे का, एम के की बहन है, एम जो है एम के की बहन है, एम को मैंने बहन बना दिया। अब उसके बाद क्या लिखा है, उसके बाद लिखा है पी एन का भाई है, पी जो है एन का भाई है, तो पी एन का भाई है तो पी एन तो इसमें है नहीं, तो अभी रहने देते हैं, उसके नीचे वाला पढ़ते हैं। एन जे की बेटी है, जे की बेटी है एन, एन जो है जे की बेटी है, तो एन जो है बेटी हो गई। फिर ऊपर, अब ऊपर वाला देखते हैं, पी एन का भाई है, एन का भाई जो है पी है। अब देखिए एकदम सेट हो गया क्वेश्चन, आप पढ़ के भी देख सकते हैं। जैसे के जे का भाई है, एम के की बहन है, फिर है पी एन का भाई है, पी एन का भाई है, फिर एन जे की बेटी है। तो चलिए अब क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन पी का अंकल कौन है, ये रहा पी, पी का अंकल कौन है, वो आप देख सकते हैं, इसका तो दिया नहीं है, ये फीमेल है कि मेल है। ये जो है हमने पहचान, मैं हम लोग पहचानते हैं कि ये फीमेल है और ये प्लस का चिन्ह है, तो मत प्लस जो है मेल का चिन्ह है। अब पी का अंकल कौन है, इसमें से कौन हो सकता है, इसका तो पता है नहीं, इसको आप लोग हटा दीजिए, बचा इसमें और इसमें। अंकल कौन होता है, मेल ही ना होता है, तो अंकल इसी को के जो है आंसर सही है, तो हम के को आंसर मान लेंगे। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन में देखिए क्या, ए और बी बहनें हैं, ए डी की माँ है, उसके बाद लिखा है बी की एक बेटी सी है जिसका विवाह एफ से होता है, जी ए का पति है, सी डी से कैसे संबंधित है। तो चलिए अब हम क्वेश्चन पे आते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन पे क्या है, ए और बी बहन है, मैं लिख दिया ए और बी दोनों बहनें हैं। जैसे क्वेश्चन में बोला आपको क्वेश्चन के हिसाब से करते जाना है, ठीक है। ए बी बहनें हैं। अब बोलता है ए डी की माँ है, ए जो है डी की माँ है, मैंने लिख दिया ए जो है डी की माँ है ए। फिर बोलता है बी की एक बेटी सी है, बी की एक बेटी जो है सी है, बी की एक बेटी सी भी मैंने कर दिया, बी की एक बेटी सी है। ये चिन्ह लगाना आप लोग मत भूलिएगा क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है ये सब। अब देखिए क्या होता है, बी की एक बेटी सी है जिसका विवाह एफ से होता है, लीजिए आगे विवाह वाला। तो मैंने क्या बोला था, अगर कपल होता है, मैरिड कपल होता है तो उसको बराबर से लिखते हैं। एफ जो है मैरिड कपल है, अब ये इसकी पत्नी है तो ये पति ही ना होगा। तो चलिए अब अगला देखते हैं। अगला क्या है, जी ए का पति है, जी जो है फिर आ गया तो ये बराबर लिखेंगे और जी लिखेंगे, जी ए का पति है। तो चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं, सी डी से कैसे संबंधित है। डी से मतलब डी से, डी क्या बुलाएगा सी को, डी क्या बुलाएगा सी को। अब देखते हैं, ये डी की ये माँ है, माँ की बहन, मतलब माँ की बहन की बेटी को क्या बोलते हैं, कजिन बोलेंगे। क्या बोलेंगे हम, कजिन बोलेंगे। कजिन आंसर सही है। तो चलिए दोस्तों, अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यहाँ पे आपको जीए के क्वेश्चन, Reasoning के क्वेश्चन और मैथ के क्वेश्चन रोज़ रोज़ डाले जाते हैं, आप देखना ना भूलें। तो चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है। तो चलिए इसमें क्या करते हैं, इसमें सबसे पहले हम क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है, रवि के पिता का एक बेटा रोहित है जिसकी आंटी लक्ष्मी है, जिसका एक पति राव है, जिसका ससुर मोहन है, मोहन का रवि से क्या रिश्ता है। तो चलिए सबसे पहले हम देखेंगे रवि के पिता का एक बेटा रोहित है। तो रवि के पिता, सबसे पहले हम क्या करेंगे, रवि, रवि के पिता, रवि के पिता जो है हम क्या कर लेते हैं, रवि के एक पिताजी को ले लेते हैं। तो रवि के, रवि के ये जो है पिताजी हैं, ये रवि है, रवि के एक पिता का बेटा रोहित है, मतलब रवि का भाई होगा, रवि का भाई होगा कौन, रोहित, ठीक है, भाई हो गया रोहित। अब चलिए अब हम क्या करते हैं, तो चलिए इसमें क्या है, रवि के पिता का एक बेटा रोहित है, मैंने ये भी बना दिया। अब चलते हैं आगे, क्या कहता है, जिसकी आंटी लक्ष्मी है, मतलब इसकी जो आंटी है वो लक्ष्मी है। तो क्या करते हैं कि लक्ष्मी जो पिता की मतलब साइड है ना होगी, जो आंटी होगी, लक्ष्मी जो है इसकी रोहित की या रवि की आंटी है, जिसका एक पति राव है, तो लक्ष्मी का पति जो है राव है, वही मैंने लिख दिया। अब होता है जिसका ससुर मोहन है, अब राव का ससुर कौन होगा, लक्ष्मी का बाप, इसका ससुर जो है मोहन है, तो मोहन जो है ससुर है किसका, राव का, मतलब लक्ष्मी का पिता जो है मोहन है। अब चलते हैं, बोला है मोहन का रवि से क्या रिश्ता है, रवि से, रवि से मतलब रवि क्या बुलाएगा मोहन को, रवि क्या बुलाएगा मोहन को। चलिए अब हम मान लेते हैं रवि का पिता है, मान लीजिए पिता का ये बहन होगी, आंटी है, पिता का बहन, मैंने मान लिया आंटी, इसकी जो है ये पिता है। मान लीजिए रवि के पिता, पिता का ये पिता हो सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, इसका आंसर जो है ग्रैंडफादर कर देंगे, दूसरा कोई ऑप्शन होगा नहीं, ऑप्शन भी देखेंगे हम, मिला लेंगे और इसका आंसर जो है बनाएंगे। तो चलिए दोस्तों, मुझे आशा है कि आपको सब कुछ समझ आया होगा। समझ अगर नहीं आया होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो चलिए दोस्तों, ऐसे ही प्यार बनाइए, बनाए रखें। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में।